हाई फोक्स, मैं हूं ऋषभ और आज की वीडियो में बात करेंगे how I learn Python in just thirty days. इस वीडियो में मैं पूरा roadmap शेयर करूंगा कि कैसे मैंने Python सीखा, हाँ, मैंने कौन कौन से कोर्सेज यूज़ किए, मैंने कौन कौन से प्रोजेक्ट्स बनाए, प्रोजेक्ट्स कहाँ से ढूंढे मैंने। इसके अलावा मैं फ्री रिसोर्सेज भी शेयर करूंगा, तो आप उनकी हेल्प से भी Python सीख सकते हो। और ये रिसोर्सेज दोनों इंग्लिश और हिंदी में होंगे, तो आप जिस लैंग्वेज में कंफर्टेबल है वहाँ से आप सीख सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने Python कब सीखा और क्यों सीखा। तो मैंने एक्चुअली इंजीनियरिंग किया है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग मैंने किया है और अपने मैंने चार साल की इंजीनियरिंग में कोई भी programming language नहीं सीखा, जो कि बिल्कुल गलत है, वो मुझे बाद में रियलाइज़ हुआ। तो अगर अभी कोई मेरा वीडियो कॉलेज का स्टूडेंट देख रहा है, आप किसी भी आ, किसी भी फील्ड में अगर आप कोई भी ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आप कोई भी एक कोडिंग लैंग्वेज सीख लीजिएगा, वो आपको बहुत हेल्प करेगा। अगर आपको ये नहीं पता कि कौन सा कोडिंग लैंग्वेज स्टार्ट करना है तो Python मेरे हिसाब से ईजी, आप उसको सीख सकते हो। उसके बाद एसक्यूएल भी सीख सकते हो, ये आपको हेल्प करेगा, चाहे आपको फ्यूचर में कुछ भी करना हो, ठीक है। तो आप वो सीख लेना, कहीं ना कहीं वो आपको काम जरूर देगा। और आपके ग्रेजुएशन में इतना समय होता है कि आप उस पर ईजिली सीख सकते हो। और मैंने इंजीनियरिंग में कोडिंग इसलिए नहीं सीखी क्योंकि मेरा काफ़ी इंटरेस्ट था कोर जॉब करने का, जो कि मुझे कॉलेज के फाइनल ईयर से पहले मिल चुका था। प्लस मुझे फुल टाइम इंटर्नशिप का भी ऑफर मिल चुका था, जिसमें मुझे पंद्रह हज़ार रुपये स्टाइपन मिलते थे। आ, तो मैं कॉलेज के एट सेमेस्टर एक भी दिन कॉलेज नहीं गया, आ, मैं इंटर्नशिप के लिए जाता था। मेरा जॉब लगा था डिज़ाइन एंड एनालिसिस इंजीनियर का, और जिस कंपनी में लगा था वो काफ़ी बड़ी एमएनसी कंपनी है। बट बाद में कुछ रीजंस के कारण मैंने वो जॉब कंटिन्यू नहीं किया और उसके बाद मैं डिजिटल मार्केटिंग में आया। तो यहाँ पे मुझे Python का जरूरत पड़ा क्योंकि कुछ प्रोजेक्ट्स में ऑटोमेशन करना था और डेटा एनालिसिस करना था, तो उसमें Python का रिक्वायरमेंट था। तब मैंने Python फर्स्ट टाइम सीखा था। ये सारा कहानी मैं आपको सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप समझ सको कि कोडिंग का कितना इंपॉर्टेंस है और उसको सीखना भी काफ़ी ज़्यादा ईजी है। और हाँ, इस वीडियो का लाइक टारगेट है सिर्फ 500 लाइक्स, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आपको Python मुझसे सीखना है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, ताकि मुझे एक रफ आइडिया हो जाए कि कितने लोग Python सीखना चाहते हैं। तो जिस कोर्स का मैंने यूज़ किया है उस कोर्स का नाम है the complete Python boot camp from zero to hero, और इस कोर्स को बनाया है होजे पोटिला ने, और ये कोर्स आपको Udemy की वेबसाइट पर मिल जाएगा। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो जिस कोर्स की मैं बात कर रहा हूँ Python सीखने के लिए, या जिस कोर्स को मैंने यूज़ किया था उस कोर्स का नाम है complete Python boot camp from zero to hero in Python, ठीक है। और ये जो अभी 2022 लिखा हुआ है ये अपडेट होता रहता है हर साल, है ना। और इस कोर्स को आप यहाँ पे राइट साइड में देख सकते हो, इस कोर्स को मैंने कब कंप्लीट किया था। तो इस कोर्स को मैंने खरीदा था 2020 में फोर्टीन अगस्त को, ठीक है, एक दिन पहले, 15 अगस्त से पहले, ठीक है, तब इसको मैंने खरीदा था। और यही कोर्स था जिसकी हेल्प से मैंने फर्स्ट टाइम Python को सीखा था, ठीक है। तो अभी सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं इस कोर्स के इंट्रोडक्शन को कि आप Python सीखोगे प्रोफेशनल स्टार्ट के लिए, ठीक है, उसको बेसिक से स्टार्ट करेंगे ये लोग और स्टेप बाय स्टेप करके आपको सिखाएंगे एडवांस्ड फीचर्स, और लास्ट में ये आपको खुद के एप्लीकेशंस और गेम्स बनाना भी सिखाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो मोर देन 16 लैक्स स्टूडेंट्स ने इस कोर्स को ऑलरेडी एनरोल किया है और इस कोर्स का रेटिंग है 4.6, जो कि काफ़ी अच्छा रेटिंग है। और जैसा कि मैंने बताया ये कोर्स होजे पोटिला ने बनाया, तो काफ़ी अच्छा कोर्स है। और इस कोर्स में आप देख सकते हो आपको क्या क्या मिलेगा। सबसे पहले तो ये पूरा कोर्स 22 घंटे का है, ठीक है। तो अगर आप डेली दो घंटा देते हो तो आप ग्यारह दिन के अंदर या पंद्रह दिन के अंदर ईजिली कवर कर लोगे इसको। इसमें फोर्टीन आर्टिकल्स हैं, उन्नीस कोडिंग एक्सरसाइज है, मतलब उन्नीस कोड मिलेंगे जिनको आप चला के प्रैक्टिस कर सकते हो, आ, मतलब इस कोर्स के साथ, है ना। वो मेरे हिसाब से ज़्यादा हेल्पफुल होता है कंपेयर टू थ्योरेटिकल कोर्सेज के हेल्प से। हाँ, इसके अलावा आपको सर्टिफिकेट मिलेगा जब ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इस कोर्स में आप क्या क्या सीखोगे तो मैं आपको हाई लेवल बता देता हूँ। आप इस कोर्स में पहले बेसिक चीज़ सीखोगे, उसके बाद Python टू, Python थ्री जो कि Python के वर्जन उन पर आप काम करना सीखोगे। हाँ, इसमें टाइम स्टैम्प मतलब जो डेट टाइम ये सब होता है उनके ऊपर आप काम करोगे। आप डेकोरेटर्स के ऊपर काम करोगे जो कि थोड़े से कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स होते हैं Python के अंदर। आप जुपिटर नोटबुक पे काम करोगे जो कि आपको मशीन लर्निंग या डेटा एनालिसिस में काफ़ी ज़्यादा यूज़ होगा, है ना। आप Python लाइब्रेरीज पे काम करोगे जो कि गेमिंग लाइब्रेरीज होंगी। आप, आप कुछ बेसिक गेम बनाओगे, टिक टैक टो हो गया, ब्लैक जैक हो गया। इसके अलावा आप ऊप सीखोगे Python में, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है Python के अंदर, ठीक है। इसके बाद आप पाई फाइल पे कैसे काम करोगे और, और इस कोर्स के एंड तक आप Python को ईजिली समझ लोगे, जो कि एकदम बेसिक से स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे कोर्स कंटेंट के अंदर आने से पहले एक बार हम लोग देख लेते हैं इस कोर्स का रिक्वायरमेंट क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको सिर्फ कंप्यूटर और इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, यही रिक्वायरमेंट है, ठीक है। इसके अलावा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। और अगर डिटेल में बात करें तो इस कोर्स के अंदर आप क्या क्या सीखोगे तो यहाँ पे एक लिस्ट दी हुई है जो कि अभी हम लोग थोड़ी देर देखेंगे, थोड़ी देर बाद देखेंगे। और यहाँ पे कि ये कोर्स बना किसके लिए है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पे देखो साफ साफ लिखा हुआ है, बिगनर्स जिन्होंने कभी programming नहीं किया है, सिर्फ Python नहीं, जिन्होंने कभी programming नहीं किया है उनके लिए है। दूसरा चीज़, अगर आप प्रोग्रामर हैं, आपको कोई और कोडिंग लैंग्वेज आती है बट आप Python में स्विच करना चाहते हैं तो ये कोर्स आपके लिए है। और लास्ट चीज़, अगर आप इंटरमीडिएट स्किल है आपके पास Python में और आप उसको लेवल अप करना चाहते हो, मतलब एडवांस लेवल पर ले जाना चाहते हो, तब भी ये कोर्स आपके लिए है, ठीक है। अब जल्दी से चलते हैं, देखते हैं इस कोर्स के अंदर आप क्या क्या सीखोगे, ठीक है, जिसको हम लोग बोलेंगे कोर्स कंटेंट। सबसे पहले कोर्स का ओवरव्यू है, दूसरा है Python का सेटअप, तो इसमें आप Python को कैसे इंस्टॉल करोगे अपने सिस्टम पे वो आपको बताएंगे। नेक्स्ट आता है, अब यहाँ से एकदम बेसिक टॉपिक स्टार्ट हो जाएगा। तो इस मॉड्यूल में आप बेसिक टॉपिक सीखोगे और यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल 21 लेक्चर है और ये टू आवर्स टू मिनट्स का है, ठीक है, लगभग लगभग दो घंटे का लेक्चर है। नेक्स्ट टॉपिक आता है Python कंपैरिजन ऑपरेटर्स। तो यहाँ पे आप ऑपरेटर्स के बारे में सीखोगे, इसके अंदर दो लेक्चर हैं और ये नौ मिनट का है। नेक्स्ट मॉड्यूल आता है Python स्टेटमेंट, ठीक है, इसके अंदर सेवन लेक्चर्स है और ये एक घंटे पंद्रह मिनट का है। आ, इसमें Python के स्टेटमेंट मतलब if else क्या होते हैं, लूप्स क्या होते हैं, ये सब आप सीखोगे, ठीक है। नेक्स्ट आएगा इसमें methods of function, methods of functions के बारे में सीखोगे, जिसके अंदर अठारह लेक्चर हैं और ये लगभग लगभग तीन घंटे का वीडियो है। तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपको बताएंगे कौन कौन से Python के अंदर मेथड्स होते हैं या कौन कौन से फंक्शंस होते हैं, उसके बारे में आपको बेसिक बताएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे आपका आएगा पहला माइलस्टोन प्रोजेक्ट, ठीक है, और ये प्रोजेक्ट में नाइन ये नाइन लेक्चर्स हैं इसके अंदर और वन आवर फोर्टी मिनट का है। मतलब आप सोचो प्रोजेक्ट के ऊपर इन लोगों ने इतना ध्यान से दिया है, मतलब इतना समय दिया है, तो आपको काफ़ी डिटेल तरीके से प्रोजेक्ट के बारे में सिखाया जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक, इसको आप थोड़ा सा डिटेल में समय लेके आराम से समझिएगा, जो कि है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming. इसके अंदर नाइन लेक्चर्स है और वन आवर ट्वेंटी वन मिनट्स का है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मॉड्यूल्स है पैकेजेस। तो एक्चुअली Python के अंदर काफ़ी सारे डिफरेंट मॉड्यूल्स होते हैं, पैकेजेस होते हैं और आप उनको इंस्टॉल कर सकते हो Python में, ठीक है। तो कैसे इंस्टॉल करते हो वो यहाँ पे आप सीखोगे और कौन सा मॉड्यूल कब यूज़ होता है, कैसे यूज़ होता है, वो सब भी आपको कुछ हाई लेवल बताएंगे लोग। उसका नेक्स्ट मॉड्यूल आता है एरर्स एंड एक्सेप्शंस हैंडलिंग का, जिसके अंदर छः लेक्चर है और फोर्टी सिक्स मिनट का है, ठीक है। नेक्स्ट अगेन आता है आपका माइलस्टोन प्रोजेक्ट नंबर टू, ठीक है, इसके अंदर बारह लेक्चर है और दो घंटे बीस मिनट का। तो आप सोचो मतलब एक प्रोजेक्ट के लिए लोगों ने दो घंटे ज़्यादा का समय दिया है, ठीक है, तो ये भी अगेन काफ़ी अच्छी बात है।
नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका Python डेकोरेटर्स का, इसमें सिर्फ टू लेक्चर्स है और ट्वेंटी थ्री मिनट्स का है। उसके बाद नेक्स्ट मॉड्यूल है Python जनरेटर्स का, जिसके अंदर थ्री लेक्चर्स है और ये सिर्फ सेवनटीन मिनट्स का है। तो यहाँ पे छोटे छोटे टॉपिक्स है मगर ये इंपॉर्टेंट है, तो ये यहाँ पे कवर करेंगे। उसके बाद आपका एडवांस Python मॉड्यूल्स बताया हुआ है, ठीक है, इसमें थर्टीन लेक्चर्स है, टू आवर्स ट्वेंटी थ्री मिनट्स का है ये पूरा का पूरा आपका जो मॉड्यूल है। अब आएगा web scraping, web scraping with Python. तो अगेन ये इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, आ, मतलब इसलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि डेटा एनालिसिस में आप काफ़ी मल्टीपल सोर्सेज से डेटा को लेके आते हो और उसमें से एक डेटा है वेबसाइट, ठीक है, तो उसको स्क्रैप करके आप डेटा लेके आ सकते हो। नेक्स्ट मॉड्यूल है वर्किंग विद इमेजेस, जो कि चार लेक्चर है, ट्वेंटी फोर मिनट्स का है, आप इमेजेस के साथ काम करना सीखोगे। नेक्स्ट है आप पीडीएफ और स्प्रेडशीट के साथ या सीएसवी की फाइल के साथ कैसे काम करोगे, इसमें फाइव लेक्चर्स है, फोर्टी फाइव मिनट्स का है, ठीक है, ये सब ईजी ईजी है, जल्दी सीख जाओगे आप। नेक्स्ट है ईमेल विद Python, तो ये अगेन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट मॉड्यूल है फाइनल कैपस्टोन Python project. इसके बाद आता है आपका advanced Python objects and data structures. तो कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि जैसे ऊपर जब बताया था तो बेसिक लेवल बताया था, अब यहाँ पे थोड़ा आपको एडवांस लेवल बताएंगे। नंबर्स हो गया, स्ट्रिंग्स हो गया, डिक्शनरीज हो गया, सेट्स हो गया, लिस्ट हो गया, ठीक है, वो सब आपको बताएंगे। और एक चीज़ आप जरूर देखिएगा, हर मॉड्यूल के अंदर आपके लिए असेसमेंट टेस्ट होता है, उसके बाद उसका सॉल्यूशन होता है, ठीक है। तो आपने जो भी इस, इस मॉड्यूल में, पर्टिकुलर मॉड्यूल में सीखा है उसको आप प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करोगे और अगर आपको कोई चीज़ में डाउट है तो उसका सॉल्यूशन भी शेयर होगा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है इस कोर्स की। अब ये बोनस मटेरियल है, जब मैंने ये कोर्स किया था तो ये सब इसमें नहीं था, ये अभी इन लोगों ने रिसेंटली ऐड किया है। तो जी यू आई इसके बारे में है, जिसके अंदर सेवन लेक्चर्स है, फोर्टी फाइव मिनट्स है। उसका जो आपका नेक्स्ट मॉड्यूल है ये एक्चुअली Python टू का मटेरियल है, क्योंकि इस कोर्स में जो भी इन लोगों ने बताया वो मोस्टली Python थ्री के लिए बताया। तो अगर आपको Python टू पे कुछ सीखना है तो उसका मटेरियल यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये आपका पूरा Python का कोर्स है जो कि आप Udemy की हेल्प से सीख सकते हो। हाँ, मैं एक बात यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, ये बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। हाँ, इसको मैंने यूज़ किया था जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया, इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। तो अगर आपको Python सीखना है और फर्स्ट टाइम Python सीखना चाहते हो तो ये कोर्स आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि स्ट्रक्चर्ड तरीके से हर चीज़ बताया हुआ है। तो ये हो गया आपका पेड कोर्स, और ये कोर्स आपको मिल जाएगा लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास। तो जब ऑफर चले तभी आप इस कोर्स को परचेज करिएगा। अब बात करते हैं कुछ फ्री रिसोर्सेज के बारे में, और इनको मैंने पर्सनली यूज़ किया है। तो जो सबसे पहला है वो है Python tutorial for beginners in Hindi. तो अगर आपको हिंदी में Python सीखना है फ्री में यूट्यूब से, तो ये वीडियो आपके लिए, और ये आपको मिल जाएगा कोड विथ हैरी चैनल पर। जो सेकंड वीडियो आपको रिकमेंड कर रहा हूँ वो है Python course for beginners, और ये मिल जाएगा आपको programming विद मॉस चैनल पर। और जो लास्ट एंड थर्ड कोर्स है उसका नाम है फुल कोर्स for beginners, और ये मिल जाएगा आपको free code camp dot org channel पर। तो अगर आप इन रिसोर्सेज का यूज़ करते हो तो आप इजीली Python सीख सकते हो बेसिक से एडवांस लेवल तक। अब एक चीज़ बचती है कि अगर आपको इंटरव्यू में जाना होता है तो उसके लिए Python के प्रोजेक्ट चाहिए आपको, है ना। तो ये मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि मैं आपको Python के प्रोजेक्ट्स बताऊंगा कि आपको ये आइडियाज़ कैसे मिलेंगे और आप वो प्रोजेक्ट्स कैसे बना सकते हो। और इसी सेम मेथड से मैंने भी अपने Python के प्रोजेक्ट्स बनाए थे। तो जैसे आप गूगल पे जाओ और गूगल पे आप सर्च करो कि Python projects for data analysis, ठीक है, और आप इसको करो सर्च, तो आप देख सकते हो स्टार्टिंग में आपको कुछ प्रोजेक्ट्स के आइडियाज़ मिल जाएंगे, या आप कोई भी लिंक खोल के देख सकते हो उसमें मिल जाएगा। जैसे इसमें एक प्रोजेक्ट मिला हुआ है म्यूजिक रिकमेंडेशन सिस्टम। तो यहाँ पे काफ़ी लोग क्या बोलते हैं कि यहाँ तो मुझे सिर्फ टाइटल मिला, मुझे पूरा का पूरा कोड चाहिए, यहाँ पे सिर्फ आपको थ्योरेटिकल चीज़ें बताई हुई है। तो उसके लिए आप एक स्टेप और आगे जा सकते हो। हाँ, जैसे मान लो मुझे म्यूजिकल रिकमेंडेशन सिस्टम बनाया है, तो मैं क्या करूँगा, इसको लेके जाऊँगा और इसको मैं जाके यूट्यूब पर इसको सर्च कर लूँगा, ठीक है, और मशीन लर्निंग की हेल्प से मुझे बनाना है। तो जैसे ही आप सर्च करोगे, अब आप देखो बहुत सारे आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट्स मिल जाएंगे, जैसे कि ये डेढ़ घंटे का है, और उसके बाद किसी ने 45 मिनट्स में बनाया, यहाँ पे मूवी रिकमेंडेशन सिस्टम बनाया। तो मूवी और म्यूजिक में कुछ खास अंतर नहीं होता, बस आपका डेटाबेस और जो कस्टमर है या जो यूजर्स हैं वो चेंज होते हैं, बाकी सब कुछ सेम होता है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे आप बुक रिकमेंडेशन सिस्टम में, तो यहाँ से आप बना सकते हो। इन लोगों ने स्टेप बाय स्टेप सारा कोड तो मिलेगा ही आपको, आ, और दूसरा चीज़ आप कैसे प्रोजेक्ट्स बनाओगे, किस किस कौन सी लाइब्रेरी यूज़ करोगे, क्यों यूज़ करोगे, वो सब भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसके अलावा मैंने एक और रिसोर्स का यूज़ किया था जिसका नाम है कैगल डॉट कॉम, ठीक है। ये एक वेबसाइट है। आ, इसका बेस्ट पार्ट क्या है कि यहाँ पे आपको ट्यूटोरियल भी मिल जाएंगे, आ, आपको डेटा सेट भी मिल जाएगा। अगर आपको कोई भी प्रोजेक्ट बनाना है तो उसके लिए डेटा चाहिए सबसे पहले, तो यहाँ पे मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। और आपको काफ़ी ज़्यादातर ऐसा होता है कि आपको प्रोजेक्ट्स भी मिल जाए। तो जैसे मैंने कैगल पे सर्च किया म्यूज़िक रिकमेंडेशन सिस्टम, ठीक है, तो यहाँ पे मुझे एक प्रोजेक्ट मिल गया और इन लोगों ने स्पॉटिफाई का डेटा सेट यूज़ किया है, मोस्ट प्रोबेबली ये डमी होगा। आ, और यहाँ पे आप देखो इन लोगों ने प्रॉपर स्ट्रक्चर तरीके से बनाया हुआ है कि कौन कौन सी पहले लाइब्रेरीज इंपोर्ट करी, डेटा को रीड करा, और फिर हर चीज़ इन लोगों ने स्टेप बाय स्टेप बनाया। तो आप इस वेबसाइट का भी यूज़ कर सकते हो प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और कुछ सीखने को मिला हो। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।